मैं शुक्रगुजार हूँ और मुझे यहाँ आने की आपने दावत दी। हमारे बिहार के प्रतिपक्ष के नेता माननीय तेजस्वी जी हैं, जस्टिस ईश्वरैया साहब हैं और इस देश के बहुत प्रखर पत्रकार, तेजस्वी और कमजोर लोगों की आवाज़ बुलंद करते रहने वाले दो पत्रकार उर्मिलेश जी और मंडल जी, दिलीप मंडल जी। और मैं इसको फख्र के साथ कहता हूं कि हम लोगों ने साथ में काम किया है। जो ये 35 साल जिंदगी रहते हैं तो वो जिंदगी भी हम लोगों ने साथ में जिया है। मंत्री जी यहाँ मौजूद हैं दिल्ली सरकार के, और अरुंधति राय, मोहतरमा अरुंधति राय साहिबा भी मौजूद हैं, जो हमारे लिए बहुत बड़े फख्र की बात है। मैं बहुत मुख्तसर में, क्योंकि आप तेजस्वी जी को सुनना चाहते हैं, हम सब लोग बोलते रहते हैं, इनको नए लोगों को मौका मिलना चाहिए। इनमें ज़्यादा ऊर्जा है, इनमें ज़्यादा इनकी बुद्धि तीक्ष्ण है हम लोगों की पीढ़ी से, तो इनको हम लोग सुनेंगे। लेकिन दो तीन बात मैं कहना चाहता हूं। एक तो बात की जो बहुत बात हुई है कि जो हमारा संविधान है, हमारा दस्तूर है, उसकी बुनियाद पर चोट। इसको यूं समझिए, आम लोगों को समझाने के लिए मैं कहता हूं कि ये रीढ़ की हड्डी पर चोट पहुंचाई गई। रीढ़ की हड्डी अगर चोटिल हो जाती है तो पता नहीं इसमें कितने कुछ डॉक्टर होंगे ही वो जानते हैं कि रीढ़ की हड्डी का अगर ऑपरेशन भी होता है तो सर्जन होंगे बताएंगे, तो उसमें 4-5% ही उम्मीद रहती है कि फिर से ये आदमी खड़ा हो सकेगा। तो हमारे संविधान की रीढ़ की हड्डी चोटिल हुई है, उस पर हमला हुआ है। अगर हमने इसको नहीं बचाया तो फिर ये हम खड़ा नहीं हो सकेंगे। ये महत्व है इसका। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, मैं मुसलमान हूं, मुसलमानों के मुतल्लिक कुछ बातें कहना चाहता हूं। यहाँ हिंदू राष्ट्र की भी बातें करी गई हैं और भी कई बातें करी गई हैं। मैं जहां भी जाता हूं मुसलमानों से कहता हूं, देखिए एक शब्द होता है अकलियत, उसको हिंदी में अल्पसंख्यक कहते हैं, अंग्रेजी में माइनॉरिटी कहते हैं। इसको बहुत लोग रखते हैं, हमारे में से भी बहुत सारे लोग रखते हैं। मैं शुरू से, जब से मैं होश संभाला, मैं जब लिखता हूँ अपनी तहरीरों में, अपनी तकरीरों में, अपनी किताबों में भी हमने लिखा कि मुसलमान भाइयों, इस शब्द से बचना चाहिए। इससे जब ही आप अकलियत कहते हैं, माइनॉरिटी कहते हैं, तो एक एहसास कमतरी, एक हीन भावना पैदा होती है। हमको इससे बचना चाहिए। इससे, इस शब्द से मनुवादियों को बल मिलता है।
बहुत अच्छे।
हम अकलियत कहाँ हैं? हम लोग तो अक्सरियत के लोग हैं, मेजॉरिटी के लोग हैं। जब यहाँ तेजस्वी यादव जी खड़े हैं, यहाँ रतन लाल जी खड़े हैं, जिग्नेश जी खड़े हैं, उर्मिलेश जी खड़े हैं, ये मंडल जी खड़े हैं, तो हम तो बहुमत वाले हैं, हम तो बहुजन हैं। देखिए, शब्दों का बड़ा खेल होता है। अकलियत, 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 माइनॉरिटी, माइनॉरिटी, अल्पसंख्यक, इस भावना से इस देश के मुसलमान निकले। हम बहुजन हैं और देश की जो प्रॉब्लम है उससे यूं गुथ जाए, गुथ जाए, गुथ जाए, उससे ये गुथ जाए। हिंदू राष्ट्र की बात करते हैं, एक ही तजुर्बा है हिंदू और मुसलमान इस मुल्क के सभी लोगों के लिए तजुर्बा है कि बगल का पाकिस्तान मजहब की बुनियाद पर बना, क्या वह एक रह सका? न सिर्फ बांग्लादेश और पाकिस्तान में बटा, जो आज पाकिस्तान है वो जानते हैं कितने टुकड़ों में बटा है। वहां बलूच कहते हैं हम अलग कौम हैं, कौम माने नेशन, राष्ट्र। हम लोग जब तक कौम का इस्तेमाल जातियों के लिए कर देते नहीं, कौम माने नेशन, मुल्क। बलूच कहता है हम अलग कौम है, सिंधी कहता है अलग कौम है, पंजाबी कहता है अलग कौम है, पठान कहता है अलग कौम है, शिया सुन्नी का अलग मार्केट। जो बिहार और उत्तर प्रदेश से जो लोग गए हैं वहां महाजिर कहे जाते हैं, वो सेकंड ग्रेड सिटीजन है, उनको पूर्ण नागरिकता भी वहां नहीं है। वो उनका नेता इंग्लैंड में बैठ करके महाजिर मूवमेंट चलाता है। आज पाकिस्तान धू धू करके चल रहा है, चिथड़ा चिथड़ा हो गया है। और इस देश के मुसलमान इस बात को समझते हैं कि लाख परेशानियां हैं, आज हैं कल नहीं रहेंगी, लेकिन हम पाकिस्तान के मुसलमानों से लाख दर्जे बेहतर हैं।
और लेकिन नसीहत क्या लेना है हिंदू मुसलमानों को? जस्टिस ईश्वरैया साहब ने कहा कि मुल्क मजहब की बुनियाद पर अगर मुल्क बनता है, थियोक्रेटिक स्टेट, चाहे मुसलमान के नाम पर बने, चाहे सिख के नाम पर बने, चाहे हिंदू के नाम पर बने, वो एक नहीं रहता है और उस देश में गृह युद्ध की स्थिति होती है, जो पाकिस्तान में हो रहा है, हम देख रहे हैं। एक बार मैं गया नेपाल, काठमांडू, जब एमपी था, वहां के एयरपोर्ट पर को देखा तो हमने कहा कि भाई उससे तो बढ़िया हमारे लालू यादव जी बिहार का बस स्टैंड गांधी मैदान के पास बनाया है, यहाँ का ये एयरपोर्ट है, दुनिया का इकलौता, हाँ सिमरिया, दुनिया का इकलौता हिंदू राष्ट्र है। तो मजहब की बुनियाद पर ये सब चीजें हो रही है, तो इनको समझना चाहिए। आखिरी बात मैं कहना चाहता हूं, वो आखिरी बात यह है कि नाउम्मीदी, हम लोग मुसलमान कहते हैं नाउम्मीदी कुफ्र है, माने ईमान जिसका कमजोर है वही नाउम्मीद होता है। तो हमने देखा लालू जी जेल में बंद हैं और उनका एक ट्वीट पढ़ा हमने, ट्वीट पढ़ा, अभी गनीमत है सब्र मेरा अभी लबालब भरा नहीं है, वो मुझको मुर्दा समझ रहा है, उससे कहो मैं अभी जिंदा हूं। सुनिए लालू यादव, सुनिए भाई, कम समय है दूसरे को। लालू यादव को तुम मारना चाहते हो, लालू यादव कहीं तेजस्वी के रूप में खड़ा हो जाएगा, कहीं मनोज झा के रूप में खड़ा हो जाएगा, कहीं रतन लाल के रूप में खड़ा हो जाएगा, कहीं अली अनवर के रूप में खड़ा हो जाएगा। वो विचार को तुम मार नहीं सकते। तो ये राहत इंदौरी का शेर, तो एक और राहत इंदौरी का मैं शेर पढ़ता हूं और पढ़ करके मैं अपनी बात खत्म करता हूं। जो आज साहिबे मनसब है, जो आज साहिबे मनसब है, जो आज पावर में है, कल नहीं होंगे। जो आज साहिबे मनसब है कल नहीं होंगे। किराएदार हैं, जाती मकान नहीं। किराएदार हो, कहते हो 50 साल amit shah 50 साल राज करेंगे, किराएदार की ये औकात है, ये औकात। किराएदार हो, याद रखो, जाति मकान थोड़े ही है। ये हिंदुस्तान किसी का जाति मकान नहीं है। यहाँ की मिट्टी में सभी का खून शामिल है, यहाँ की मिट्टी में सभी का खून शामिल है, किसी के बाप का हिंदुस्तान।